नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Gs Campus पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि सेवन सिस्टर क्या है, चिकन नेक क्या है और कलादान प्रोजेक्ट क्या है। इन्हीं सब चीजों को इस वीडियो में मानचित्र के माध्यम से एक एक चीज को समझेंगे और बहुत ही डिटेल में समझेंगे और ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 मिनट में आपको ये पूरी बात समझ में आ जाएगी और बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले सेवन सिस्टर क्या है। तो देखो, सेवन सिस्टर वो पूर्वोत्तर भारत का वो एरिया जहां पर हम ये सर्किल बना रहे हैं, तो इस वाले एरिया को ध्यान से देखिएगा। ये एरिया कहलाता है सेवन सिस्टर। अब इसे हम लोग अगले मैप में यानी इंडिविजुअली मैप पे देखते हैं, बड़े मैप पे। अब यहां पर पूरी स्लाइड में आप सिर्फ यहां पर इंडिया का मैप दिखाई दे रहा है ताकि आपको बड़ा दिखे। यहां पर देखो, इस वाले एरिया को ध्यान से देखिएगा जिसे हम सर्किल के अंदर कर रहे हैं। अब ये जो एरिया है North East का, इसे सेवन सिस्टर कहा जाता है। सेवन सिस्टर में अगर हम लोग राज्यों की बात करें तो एक आता है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड आता है, मणिपुर आता है, इसी में मिजोरम आता है, इसी में आपका त्रिपुरा आता है, इसी में मेघालय आता है और इसी में असम आता है। तो ये सेवन सिस्टर यानी जो सात राज्य हैं पूर्वोत्तर के, इनको सेवन सिस्टर कहा जाता है। यहीं से एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है और वो ये पूछता है कि इनमें से सेवन सिस्टर में ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमाएं सभी सेवन सिस्टर के राज्यों से लगती हैं। तो याद रखिएगा, यहां पर अगर आप देख रहे होंगे तो इस वाले एरिया को देखिए जहां पर यह असम है, जिसके ऊपर ये हम पेन चला रहे हैं। तो देखो, असम की सीमा अरुणाचल से भी लगती है, असम की सीमा नागालैंड से, मणिपुर से भी, मिजोरम से, त्रिपुरा से भी लगती है। यानी कि इस सेवन सिस्टर में असम एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा सभी पूर्वोत्तर राज्यों से लगती है। साथ ही साथ यहां पर अगर बात पूर्वोत्तर राज्यों की करते हैं तो पूर्वोत्तर राज्यों की संख्या आठ होती है। तो उसमें याद रखना है कि आपको अगर असम को यानी सिक्किम को सेवन सिस्टर में जोड़ देते हैं तो बन जाते हैं पूर्वोत्तर यानी North East स्टेट। तो आप याद रखिएगा, अगर कभी भी आपसे पूछता है कि सेवन सिस्टर कौन से, तो सेवन सिस्टर का मतलब ये वाले एरिया, और अगर आपसे पूछ लेता है कि North East में कौन कौन से आते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, सेवन सिस्टर में सिर्फ एक सिक्किम को ऐड कर देना है। तो बात समझ में आ गई होगी, सेवन सिस्टर क्लियर हो गया, North East स्टेट क्लियर हो गया, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन अगले पर आते हैं। यहां पर जैसे कि आप देख रहे होंगे एक मैप में यहां पर कि अलग अलग राज्यों का सब पूरा डिटेल दिया गया है, कौन सा राज्य कहां पर है। तो यहां पर हम लोग ये बात कर रहे थे अभी इस वाले एरिया की, और यहीं पर अभी इस, इसी एरिया की बात करेंगे जिसको हम लोग चिकन नेक कहते हैं। तो आखिर ये चिकन नेक क्या है, तो देखते हैं। यहां पर देखो, जैसे कि आप देख रहे होंगे कि हमने ये वाला एरिया जो सर्किल में लाए हैं तो वही यही वाला एरिया जो सेवन सिस्टर का है उसी के पास का क्षेत्र है ये।
जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहाँ पर सेवन सिस्टर लिखा भी है और सेवन सिस्टर में कौन कौन से आते हैं तो एक बार फिर से उनको दोहरा दें। तो ये हो गए सेवन सिस्टर, ये बांग्लादेश का है। अब यहाँ पर देखे होंगे ये पूरा का पूरा शेष भारत है और इधर ये सेवन सिस्टर राज्य हैं। चिकन नेक मतलब अगर इसका हम लोग हिंदी अनुवाद देखें तो मुर्गे की गर्दन होता है, तो कोई मुर्गे से कंपेयर नहीं करना है। समझने के लिए आपको यह बताना है, जैसे कि ये वाला शेष भारत है और ये वाला हिस्सा थोड़ा सा मतलब छोटा एरिया है और वो भी भारत के बिल्कुल बहुत ही सक्रिय पट्टी से भारत से कनेक्टेड है। तो ये चिकन नेक है क्या? दरअसल यहाँ पर एक पश्चिम बंगाल पड़ता है, ये पश्चिम बंगाल एरिया का ये वाला एरिया देखो ध्यान से देखना, जहाँ पर ये हम पेन चला रहे हैं, इस वाले एरिया को देखना जहाँ पर ये हमने पेन चला के इसे लाल कर दिया है। यहाँ पर देखिए इस वाले एरिया को, यानी कि ये वाला एरिया जिसे हम लोग चिकन नेक के नाम से जानते हैं वो ये है, जहाँ पर ये हम इसको लाल करे दे रहे हैं। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। और अगर ये पूछ ले किस राज्य में आता है तो ये उसमें आता है पश्चिम बंगाल में। ये वाला एरिया जो है जिसे चिकन नेक के नाम से जाना जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है जरा देखो। यहाँ पर देखिएगा, एक देश नेपाल है, यहाँ पर चीन है और यहाँ पर भूटान है और ये बांग्लादेश है। यानी ये चार पड़ोसी देश, यानी चीन भी ज़्यादा दूर नहीं यहाँ से। तो ये एरिया इतना सकरा सा है, अगर इसकी आप चौड़ाई देखेंगे तो इसकी चौड़ाई मात्र 22 किलोमीटर है। कितनी है? 22 किलोमीटर। यही वो 22 किलोमीटर का एरिया है जहाँ से भारत के यानी भारत का चाहे वो रेलवे लाइन हो या रोड हो, इसी रास्ते से जाते हैं इस North East को कनेक्ट करने के लिए। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि चिकन नेक कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है ये वाला एरिया, और इसकी चौड़ाई मात्र 22 किलोमीटर है। इंपॉर्टेंट इसलिए और ज़्यादा हो जाता है क्योंकि देख रहे हैं ये पूरे जो चीन पड़ोसी देश जो है ये पूरी तरीके से साम्राज्यवादी नीति पर अपना फोकस करता है और इसके चलते ये एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हमेशा ये इंडिया में इंटर इंटरफेयर करने की कोशिश करता रहता है, कहीं कहीं से कुछ ना कुछ इसके दिमाग में हमेशा फुतूर चलता रहता है। तो ये एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता रहता है इस एरिया को कनेक्ट करने के लिए, इस एरिया पे कनेक्टिविटी को मज़बूत रखने के लिए। तो चिकन नेक को अगर हम लोग देखें सामरिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है, ताकि यही एक एरिया है जो हम भारत, शेष भारत को North East एरिया से यानी सेवन सिस्टर से जोड़ सकते हैं। तो ये बात समझ में आ गई होगी चिकन नेक क्या है। तो चिकन नेक वाला ये वाला एरिया पतला सा जो यहाँ पर है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि अगले इस वाले स्लाइड में अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो यही वो जिसकी बात हम लोग कर रहे थे, इसे तो बाद में देखते चलो। यहाँ पर देखो, अब इसी चिकन नेक को एक नाम और दिया जाता है, वो नाम ये दिया जाता है, आप देख रहे होंगे लिखा होगा सिलीगुड़ी कॉरिडोर। सिलीगुड़ी कॉरिडोर ये है, आप ध्यान रखिएगा ये वाले एरिया को, क्योंकि यहां पर बंगाल, पश्चिम बंगाल में एक शहर पड़ता है सिलीगुड़ी, यानी बड़ा शहर है, इस यहीं पर पड़ता है, तो इसीलिए इसके ना, इसका नाम को सिलीगुड़ी कॉरिडोर भी कहा जाता है, उसी सिलीगुड़ी के नाम से। तो जैसे यहां पर देख रहे होंगे, चाहे इसी को सिलीगुड़ी कॉरिडोर कहें, चाहे इसे आप जो है चिकन नेक कहें, वो एक ही चीज है। यहां पर आपको दिखाया भी गया होगा, देखो एकमात्र रास्ता जो भारत को कनेक्ट करता है सेवन सिस्टर से, आपको देख रहे होंगे ये ट्रेन बनी है जाने के लिए, देखो ये। तो उम्मीद करते हैं chicken seven sister chicken neck का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा यहां पर। यानी चिकन नेक का मतलब ये वाला एरिया जो कि यहां पर यानी जो पश्चिम बंगाल का वो सकरा सा एरिया मात्र 22 किलोमीटर चौड़ाई वाला, जो शेष भारत को इस सेवन सेवन सिस्टर से जोड़ता है। सामरिक दृष्टि से इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये एरिया हमेशा एक देश जो है ये हमेशा इसकी इसकी जमीन की भूख ही नहीं खत्म होती, एक तरीके से जो भू माफिया कह ले तो शायद गलत नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए, तो इसलिए ये एरिया ज्यादा मजबूत, ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस एरिया पर कनेक्टिविटी बनाने के लिए। अब यहां पर देखते हैं कि अगर मान लो सपोज करो कभी जब जंग हो जाए, कभी युद्ध हो जाए, तो कहते हैं ना मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज होता है, कोई किसी के लिए फिर आप ये नहीं कह सकते कि उसने ईटा मारा, हमने उसने उसको लाठी क्यों मारी, कोई कुछ भी कर सकता है। तो हमेशा से ऐसे देश जब युद्ध के टाइम पर ऐसे बिग पॉइंट यानी ऐसे इंपॉर्टेंट एरिया को सबसे पहले टारगेट किया जाता है। सपोज करो मान लो ऐसे सिचुएशन हो जाए और मान लो चीन इसको ब्रेक करने की कोशिश करे, तो हमारे पास क्या रास्ता होना चाहिए ताकि हम इस एरिया से कनेक्ट हो सकें। तो वही चीज हम यहां पर आपको बताने की कोशिश करेंगे, ध्यान से सुनिए। देखो एक रास्ता यह हो सकता है कि हम बांग्लादेश को, बांग्लादेश हमारा जो है एक बढ़िया इसमें सहयोगी हो सकता है, तो बांग्लादेश से हम इस एरिया को कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन बांग्लादेश के साथ एक प्रॉब्लम है, लोकतंत्र में कभी भी सरकार किसी की भी आ सकती है। अगर यहां पर देखा होगा जब जब शेख हसीना की सरकार आती है तो वो भारत के समर्थक होती है, यानी भारत के, भारत से उसके ताल्लुकात बहुत अच्छे होते हैं। लेकिन ठीक इसके विपरीत अगर खालिदा जिया जो कि वहां जो दूसरी पार्टी है अगर वो आ जाती तो फिर वो भारत से उतना अच्छा उनका संबंध नहीं रहता जितना कि शेख हसीना की पार्टी का रहता है। हालांकि आज के जमाने में शेख हसीना की सरकार है, लेकिन लोकतंत्र में पता नहीं कब किसकी सरकार आए कब किसकी चली जाए। तो एक तरीके से हम पूरी तरीके से बांग्लादेश के ऊपर भी डिपेंडेंसी नहीं रख सकते हैं। बाई चांस ये कभी ये भी नखरे करने लगे, जैसे कभी कभी नेपाल चीन के उसमें आके लाल पीली करने लगता है, तो इसीलिए यहां से एक ये रास्ता हो सकता है और यहां से जाने के लिए, और इस पर काम भी चल रहा है। तो एक तो ये हो सकता है।
और एक तो एक रास्ता ये तो है ही है, क्योंकि यहाँ पर इस एरिया एक ऐसा है, इसको हमें बहुत ज़्यादा इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि आए दिन यहाँ पर देखा होगा आपने वो उल्फा और ये अक्सर यहाँ पर कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ भी होती रहती हैं। खैर तो एक तो ये जान लिया कि बांग्लादेश से भी हम इस एरिया को कनेक्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, और जिसके लिए शायद भारत और बांग्लादेश के बीच में इस बात की बात भी चल रही है। अब अगला देखते हैं कि आखिर इसके अलावा मान लिया ये जैसे बांग्लादेश भी मौके के टाइम पर धोखा दे जाए और ये एरिया मान लो सपोज़ करो इसको कोई ब्लॉक कर दे या मान लो ब्लॉक करने की कोशिश करे, तब हमें यहाँ एरिया में कैसे पहुँच सकते हैं? तो उसके लिए भी कई सारे ऑप्शन आपको रखने होते हैं। जैसे हम लोग तैयारी करते हैं, सोचते हैं अगर ये नहीं हुआ तो ये होगा, ये नहीं हुआ तो ये होगा, यानी हमें अपना ऑप्शन बी यानी प्लान बी और प्लान सी तक सोच के रखना चाहिए और रखना चाहिए भी। तो देखो प्लान ये तो हो गया आपका प्लान ए और ये मान लो प्लान बी, यानी ऐसे भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी आपने सुना भी होगा कलकत्ता बंदरगाह से चटगांव के रास्ते त्रिपुरा को सामान पहुँचाया गया था, ठीक है। तो लेकिन ये दूसरे देश के ऊपर डिपेंडेंसी आप जब तक उससे ताल्लुकात अच्छे हैं तब तक कर सकते हैं। और आज के जमाने में राजनीति में कोई किसी का दुश्मन नहीं, कोई किसी का दोस्त नहीं। जब तक जिसका जिससे हित होता है तब तक वो दोस्त है, और जिस दिन हित खत्म वही दुश्मन हो जाता है। तो ये कोई परमानेंट दोस्त नहीं, कोई परमानेंट दुश्मन नहीं होता है। यहाँ पर अगर हम लोग तीसरी बात करते हैं तो तीसरी बात एक आप सुने होंगे कालादान प्रोजेक्ट, ये क्या है आखिर? तो देखो जैसे कि हमने पहले आपको बताया, एक तो रास्ता हमारे पास ये है जो कि हमारा अपना है, परमानेंट रास्ता है, इसमें कोई किसी का शक शुबा नहीं। दूसरा रास्ता ये हो सकता है कि हम भारत से बांग्लादेश की सहमति से इस एरिया को कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस पर काम भी चल रहा है। मान लो ये रास्ता बांग्लादेश भी मौके पर दगा दे देता है, या मान लो इसके वही किसी देश में ज़बरदस्ती तो आप जा नहीं सकते, और मान लो इस रास्ते को ब्लॉक कर दे कोई या ब्लॉक करने की कोशिश करे चिकन नेक वाले या सिलीगुड़ी कॉरिडोर। अब आपके पास तीसरा ऑप्शन क्या होगा? तो तीसरा ऑप्शन हमारे पास ऐसा होगा, सपोज़ करो मान लो ये दोनों ऑप्शन हमारे से निकल गए, तब भी हम इस एरिया को कनेक्ट कर सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। वो कनेक्टिविटी ये है कि ये जानते हैं आपको हमारा कोलकाता बंदरगाह जो कि एक नदी पर है, उस नदी का नाम है हुगली। अब इस हुगली नदी बंदर, हुगली से क्या करेंगे हम, इस हुगली नदी, हुगली बंदरगाह से, सॉरी कलकत्ता बंदरगाह से, जो कि हुगली नदी के किनारे है, इसीलिए इसे रिवर पोर्ट कहा जाता है, नदी बंदरगाह कहा जाता है। यहाँ से क्या करें हम, यहाँ से सामान को ला दें, यहाँ से कहाँ तक, यहाँ पर ढेर सारा सामान। और ध्यान रखना एक शिप जो होता है वो सैकड़ों यानी हज़ारों ट्रक के बराबर सामान ले जाता है। यहाँ से मान लो हम यहाँ से पचास ट्रक या सौ ट्रक या एक हज़ार ट्रक सामान पहुंचाएँगे जितनी देर में, तो पता लगा वो एक ही जहाज़ लाद के पहुँचा देगा वहाँ। तो अब यहाँ से क्या करा जा सकता है, यहाँ से इस कलकत्ता बंदरगाह से मान लो यहाँ पर जो भी पहुंचाना हो, सप्लाई करना हो, यहाँ से जहाज़ पे ला दें, और जहाज़ से लाते हुए ये हम बंगाल की खाड़ी में सफ़र करते हुए और बंगला यहाँ पर म्यांमार का सितवे एक बंदरगाह पड़ता है, वहाँ पहुँचे। ये देख रहे होंगे सितवे, यहां बंदरगाह तक पहुंचेंगे, ये लगभग 540 किलोमीटर दूरी है, अभी आपको आगे मैप में दिखेगी भी। तो अगर हम यहां से यहां तक पहुंचेंगे, यहां पर क्या है, यहां पर एक नदी पड़ती कलादान, तो उसी नदी से होते हुए यहां पर देख रहा है ये पलटेवा जो लिखा हुआ है, ठीक है, यहां पहुंचेंगे और यहां से हम रास्ते रो, बाई रोड के द्वारा कहां पहुंच सकते हैं, मिजोरम पहुंच सकते हैं, अगरतला पहुंच सकते हैं। और फिर हम चाहे कहीं जाएं, चाहे इधर जाएं, चाहे कहीं जाएं, चाहे कहीं जाएं। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर मान लो ये वाला भी कोई दिक्कत कर जाए और ये वाला भी मान लो इनसे ना बने, तो हमारे पास तीसरा एक बेहतरीन अल्टरनेट रास्ता है, जिसे कलादान प्रोजेक्ट, जो कि बर्मा के ये एरिया जो बर्मा का है, इसे रखाइल प्रांत कहा जाता है, जहां वो रोहिंग्या वाली प्रॉब्लम है, वहीं पर यह बंदरगाह है, सितवे नाम का बंदरगाह है, और यहीं से ये इसको हम मिजोरम पहुंचा सकते हैं और फिर बाकी इस पूरे North East में चाहे जहां जा सकते हैं। तो तीसरी इसकी आगे देखते हैं, यहीं पर एक तरीके से यहां पर अब आप और ज्यादा क्लियर दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि यहां पर देख रहे होंगे ये कलकत्ता बंदरगाह है, यहां से इस सामान को लादा, यहां तक हुगली नदी में आए, यहां से हमने ये आप देख रहे होंगे सी रूट पांच किलोमीटर, हमने आपको 540 बताया था, वही लगभग में है। तो यहां से हम पहुंच सकते हैं सीधे सीधे कहां, सितवे बंदरगाह कहां है, ये है। अब वहां पर ये आपको नीले कलर की लाइन दिखाई दे रही होगी, ये जो नीले कलर की लाइन है, नदी है, उसका नाम है कलादान। अब उस कलादान नदी के नदी में चलना है और कलादान नदी से चल के कहां पहुंचना है, पलटेवा, जो देख रहे हैं यहां तक पहुंचना है। और यहां के बाद यानी यहां तक तो समंदर में आए, फिर आखिर यहां नदी में पहुंचेंगे, वो भी नदी को गहरा किया गया। जैसे हुगली नदी में अगर बंदरगाह जहाज तैर सकता है तो इसमें भी तो तैर सकता है। तो यहां पर आके यहां से फिर क्या करेंगे, ये देख रहे होंगे डिस्टेंस भी लिखी हुई है, यहां से 60 किलोमीटर, ये उनचास लिखा हुआ है, फिर आगे पहुंचा सकते हैं आप मिजोरम और फिर पूरे North East में चाहे जहां सप्लाई को पहुंचा सकते हैं। अगर इन केस मान लो ऊपर वाले रास्ते हमारे ब्लॉक हो जाएं या हमको उन रास्तों से हमारा कंट्रोल छूट जाए, तो हमारे पास एक ये बेहतरीन अल्टरनेटिव रहेगा और इस अल्टरनेटिव का कोई जवाब नहीं है, क्योंकि उसमें हमारे मान लो जैसे कि हम बाई ट्रक या बाई ट्रेन पहुंच सकते हैं, तो इसमें हम एक बार में इतना सामान जहाज ले जाएगा, कम से कम इंडियन आर्मी एक साल खूब गोली दगाएगी, ठीक है, जितने पड़ोसी होंगे जो जो गड़बड़ करेंगे, ठीक है। तो यहां पर कोई दिक्कत की बात नहीं। तो ये एक रास्ता बेहतरीन अल्टरनेट है जो कि कलादान प्रोजेक्ट कहा जाता है, ठीक है। तो आप समझ में आ गई होगी बात यहां पर। लेकिन ये ऐसे रास्ते इसलिए इसलिए ध्यान रखा जाता है कि इन केस कभी अगर कोई मान लो इमरजेंसी आ जाए तो उसके लिए कम से कम हमारी जो सेना है उसके लिए हमें सप्लाई की हमारे पास कोई कमी ना पड़े, तो इसीलिए एक बेहतरीन रास्ता है। तो एक बार इसे फिर से जान लेते हैं। कलकत्ता से ये हुगली नदी में यहां तक आएंगे, हुगली नदी से बंगाल की खाड़ी में पांच किलोमीटर दूरी चलने के बाद सितवे बंदरगाह पहुंचेंगे और सितवे जो है यहां से फिर एक कलादान नदी में जहाज चलेगा और कलादान नदी में लगभग एक सौ अट्ठावन किलोमीटर जहाज चलने के बाद फिर यहां पहुंचेगा पलटेवा।
ठीक है, तो यहाँ से पहुंचेंगे, यहाँ से फिर देख रहे होंगे एक सौ उनसठ, एक सौ, ये डिस्टेंस लिखी हुई है अलग अलग, और फिर यहाँ से पहुँच सकते हैं आप ये मिजोरम, और फिर पूरे North East में यहाँ पर कनेक्टिविटी को हम मजबूत कर सकते हैं। तो अब उम्मीद करते हैं इसमें यहाँ पर आपको बात समझ में आई होगी। अगर कोई कंफ्यूजन रहा हो तो यहाँ पर एक बार फिर से इस वीडियो को देख लीजिएगा, और अगर कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन लगती है तो आप इसको कमेंट सेक्शन में आपके लिए खाली है, बस आप अपनी उंगलियाँ चलाइए और यहाँ पर लिखिए, फिर आपको अगले वीडियो में अगर कोई भी कंफ्यूजन होती है तो बताया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये बात समझ में आ गई होगी कि आपका चिकन नेक क्या है और आपका ये जो सेवन सिस्टर क्या है, North East क्या है। एक बात यहाँ पर आती है और वो है डोकलाम। यहाँ पर आप देख रहे होंगे जैसे कि इस वाले में हमने दिखाया भी था आपको, ये वही वाला है, मैं इसको देखो, यहाँ पर देख रहे होंगे जैसे एक भूटान है और यहाँ पर देख रहे होंगे सिक्किम है। यहाँ पर देख रहे होंगे एक जो ये जो ये जो यहाँ पर एरिया जो देख रहे हैं वो ये वाला एरिया जो लाल कलर से है, ये डोकलाम एरिया है। असल में देखा जाए तो डोकलाम जो है वो टोटली भूटान में है, लेकिन डोकलाम आप सोचोगे कि जब डोकलाम भूटान में है तो भारत ने 2017 में शायद इसका कुछ टकराव की स्थिति चीन के साथ हुई, तो हमने क्यों ऐसा उसका विरोध किया? विरोध इसलिए किया, अगर वो यहाँ तक आ जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर आ गए तो फिर ये सिली जो आपका सिलीगुड़ी कॉरिडोर या जो चिकन नेक है इसके और बिल्कुल खोपड़िए पर आके बैठ जाएगा, तो और हमें नीचे में वो है ऊपर पर सब कुछ देख रहा है क्या हो रहा है नीचे। तो इसलिए यहाँ पर इसका विरोध करना जरूरी था और इसीलिए आखिर चीन को भी अपने कदम वापस खींचने पड़े, क्योंकि ये एरिया रियल में भूटान और चीन और भारत का ट्राई जंक्शन है, लेकिन ये पूरा एरिया भूटान के अधिकार में आता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, चीन सोचता था भूटान को टिपिया लेंगे, जमीन हम भी ले लेंगे, वो तो है प्रॉपर्टी डीलर, ठीक है, मतलब भूमाफिया का प्रॉपर्टी डीलर नहीं। ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई होगी। उम्मीद करते हैं कलादान प्रोजेक्ट क्या था, सेवन सिस्टर क्या था, चिकन नेक क्या था। फिर हम लोग किसी अगले वीडियो में आपको मिलेंगे इसी तरीके की बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना, नहीं तो डिसलाइक करना, दोनों की हाल और दोनों की दशा में आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हर तरी इसी तरीके का आपको इंपॉर्टेंट वीडियो आपको इसमें मिलता रहे। धन्यवाद।